ग्यारहवा छंद, पाताल, धरती के अंदर, पृथ्वी लोक के अंदर एक लोक है जिसको पाताल लोक कहा जाता है। भूतल, जो पृथ्वी के धरातल पे जो हमको, भू मतलब धरती, तल मतलब सरफेस, जो हमको धरती के, पृथ्वी के तल पर जो लोक दिखाई पड़ता है उसको भूतल कहते हैं, जिसमें हम रहते हैं। व्योम, व्योम का मतलब होता है आकाश। नभ, आसमान। चारिण, चलने वाले, रहने वाले, चलने वाले, चरने वाले, इस तरह से इसको बोला जाता है, जो उसमें विचरण करते हैं। छद्म, छद्म का मतलब होता है, छद्म मतलब वेश बदल के, छद्म मतलब है कुछ और दिखाई कुछ और दे रहा है, छद्म का मतलब होता है छद्म वेश में घूमना, जैसे छुपे हुए घूमना, इसको आप बोल सकते हो छुपकर घूमना। छुपकर कौन घूमता है? जो हमको दिखाई नहीं पड़ता है, ऐसा बोला जाता है। भूत है, प्रेत है, तमाम डायन है, डाकिनी है, हजारों प्रकार के एक और लोक है जिसमें ये अदृश्य शक्तियां रहती हैं, अच्छी भी हैं बुरी भी हैं, रूप बदल करके छुप कर करके ये शक्तियां रहती हैं। चारिण मतलब चरने वाले, चलने वाले, इसको बोला जाता है। चारने, रहने वाले, अगर आप यहाँ पर प्रॉपर मीनिंग देखेंगे तो आएगा रहने वाले। तो रामचंद्र जी के नाम की जो महिमा है उसका बखान किया जा रहा है। वो क्या कि राम नाम भी, राम प्रभु के नाम से ये सब डरते हैं, ये सब तीनों लोक न नहीं, द्रष्टुम अपि देख सकते हैं, मतलब बिगाड़ना तो बहुत दूर की बात है, ये लोग देख भी नहीं सकते हैं आपको। अगर आपके ऊपर राम जी की कृपा है तो बिगाड़ना, आपका बुरा करना तो बहुत दूर की बात है, ये आपको देख भी नहीं सकते। शक्तास्ते, कुछ कर सकने में समर्थ, और ते का मतलब होता है वे लोग जो देख नहीं सकते, वे लोग ते। रक्षितः रक्षा करना, राम नाम भी मतलब राम जी के नाम से, प्रभु राम जी के नाम से तीनों लोकों में जो लोग चलते हैं, चरते हैं, रहते हैं, वो भी, और जो छद्म रूप में, सूक्ष्म रूप में छुपकर रहते हैं, भूत पिशाच प्रेत बुरी आत्माएं, इस तरह से वो भी, वो केवल बुरा करना तो दूर की बात है, हमको क्या है, जो दिखता है उससे ज़्यादा जो नहीं दिखता है उसका डर लगता है। तो ये बुरा करना तो दूर की बात है, ये देख भी नहीं सकते। इस तरह से राम नाम की महिमा है। बारहवां छंद, राम प्लस इति। रामेति का मतलब हो गया राम, इस प्रकार राम। रामेति का मतलब हो गया इस प्रकार राम का नाम लेना, इस प्रकार राम। राम भद्रेति, भद्र का मतलब होता है अच्छा, तो राम भद्रेति का मतलब होता है, भद्रेति का मतलब होता है कल्याण करने वाला। राम जी का नाम कल्याण करना, राम भद्रेति। राम भद्रेति का मतलब होता है कल्याण करने वाले राम, कल्याण करने वाले राम जी, राम भद्रेति। रामचंद्रेति, चंद्रमा की तरह राम। चंद्रमा को बहुत ही अच्छा, शीतल, सौम्य माना जाता है, तो रामचंद्र जी कैसे हैं? चंद्रमा के जैसे हैं। वा या स्मरण, स्मरण का मतलब होता है याद करना। जो भगवान जी के इन नामों को याद करता है, उनका नाम लेता है, वो व्यक्ति, जो व्यक्ति भगवान के इन रूपों को नाम लेता है, नरह मतलब नर, नर मतलब पुरुष व्यक्ति जिसको आप बोल सकते हैं, नर और नारी जो बोलते हैं ना, न नहीं, लिप्यते, लिप्यता का मतलब होता है ढकना, आच्छादित होना, डूबना। जैसे कि शहद आपने ले ली और शहद में आपने एक कोई चीज चम्मच डाली और आपने उसको निकाल लिया, तो हम ऐसा बोलेंगे कि शहद चम्मच के चारों ओर लिप्त हो गई। डूबना, लिप्त होना, मगन होना, डूबना। पापे, पापों से, जो भगवान के नाम लेते हैं वो पापों में डूबते नहीं हैं, पाप कर्म नहीं करते। भुक्तिम मतलब भक्ति और मुक्ति, मोक्ष जिसको आप बोल सकते हैं मोक्ष, वो भक्ति रूपी और मोक्ष रूपी प्रसाद विंदती मतलब होता है प्राप्त करना, पाना, प्राप्त करना। च मतलब और, च मतलब एवं। तो जो व्यक्ति रामचंद्र जी के इन नामों को लेते हैं वो व्यक्ति पापों में नहीं लिप्त होते, और दूसरा वो ये सब भी प्राप्त कर लेते हैं। रामचंद्र जी के नाम की इतनी महिमा है।
तेरवा छंद, जगत जेत्रे, इसका मतलब होता है जगत को जीतने वाला, संसार को जीतने वाला, जगत को जीतने वाला। एकम मंत्रेण, एकम का मतलब होता है एक और मंत्रेण का मतलब होता है मंत्र। जगत को जीतने वाला एक मंत्र, राम नाम, प्रभु श्री राम का नाम भी रक्षितम, इसका मतलब होता है श्री राम के नाम से जिसकी अच्छी तरह से रक्षा की गई हो। राम के नाम से कौन सा मंत्र? राम का नाम का मंत्र। राम के नाम के मंत्र से जिसकी अभिरक्षिताम, अभिरक्षिताम का मतलब होता है जिसकी अच्छे तरीके से, अच्छे से, अच्छे से रक्षा की गई हो, रक्षा की गई हो, उसको अभिरक्षिताम बोलते हैं। रक्षा करना जैसे एसपीजी होती है, कमांडो फोर्स होती है, इसको आप इस मोड को अभिरक्षिताम के अंदर डाल सकते हैं। वैसे नॉर्मल सिक्योरिटी रखना, प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड रख लेना, ये एक अलग चीज़ है, परंतु अगर कमांडो फोर्स लग गई तो समझ लो वो व्यक्ति क्या है, अभिरक्षिताम है। ऐसे ही राम जी का नाम है Z plus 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 security, इस तरह से राम जी के नाम को बोला गया है। यह जो भी या कौन, कंठ, कंठ का मतलब होता है गले में, कंठे गले में, गले में, धारये तस्य, धारये का मतलब धारण करना, गले में धारण करने का मतलब हो गया कंठस्थ करना, याद कर लेना। पूरे का अगर आप गले में धारण करना मतलब याद कर लेना। तस्य उसको, उसको, करस्था सर्व सिद्धिया, कर का मतलब होता है हाथ, करस्थ का मतलब होता है हाथ में आ जाना, प्राप्त हो जाना। जब तक कोई चीज आपके हाथ में ना आए तब तक आप ये नहीं मान सकते कि वो आपकी है। ऐसी कहावत है कि खाना जब तक गले में नहीं चला जाता तब तक वो कौर आपका नहीं होता। जब चीज हाथ में आ जाए वो आपकी है, तो उसके हाथ में आ जाती हैं सर्व मतलब सभी, और सिद्धय मतलब सिद्धियां। सिद्धियां वो अलौकिक शक्तियां होती हैं जिससे अनेक कार्य आश्चर्यजनक तरीके से वैज्ञानिकता से परे पूरे हो जाते हैं। कई लोग आपने देखा होगा आजकल हमारे संसार में कई ऐसे बाबा लोग हैं, कई गुरु लोग हैं जो मन की बात जान लेते हैं, आगे क्या होने वाला है वो जान लेते हैं।
ये क्या है? ये सिद्धि है, अलौकिकता से परिपूर्ण। सो ये इस पूरे मंत्र का अर्थ क्या निकला? जो राम नाम से सुरक्षित जगत पर विजय करने वाले इस मंत्र को अपने कंठ में धारण करता है, उसे संपूर्ण सिद्धियां प्राप्त हो जाती है। चौदहवां छंद, चौदहवां छंद वज्र। वज्र आपको मालूम है, वज्र का मतलब होता है कठोर। एक वज्रास्त्र की बात होती है, वज्र अस्त्र। दधीची मुनि ने अपनी हड्डियां दे करके सबसे कठोर इस हथियार की रचना की थी, उनकी हड्डियों से बनाया था देवताओं ने। पंजर, पंजर का मतलब होता है हथियार, अस्त्र। नाम मतलब नाम, और इदम, इदम का मतलब होता है यह। यहां पे चार शब्द हैं, वज्र मतलब कठोर, पंजर मतलब हथियार, नाम मतलब नाम, इदम का मतलब है यह, यह। यो, यो का मतलब होता है कौन या जो, जिसको अपन बोलते हैं। यहां पे जो का मतलब उपयोग होगा इसमें। राम नाम के कवच को, कवचम, राम नाम के कवच को स्मरेत, याद करता है, स्मरण करता है। राम रक्षा स्तोत्र को राम कवच भी बोला जाता है। तो जो भी इसको याद करता है, आव्यहत, आव्यहत, आव्यहत का मतलब होता है बिना रुकावट के, निर्बाध, जिसको आप बोल सकते हैं। आव्यहत, निर्बाध, बिना बाधा के, बिना रुकावट के, बिना रुकावट के, बिना रुकावट के। आज्ञ, यहां पर एक शब्द और छुपा है, संधि हुई है दो की, आज्ञा का, आज्ञा का मतलब हो गया आज्ञा का। सर्वत्र, सभी जगह, सभी जगह। लभते, लाभ होता है, फायदा होता है। जय और मंगलम, विजय होना, हर जगह उस व्यक्ति की विजय होती है और हर जगह उस व्यक्ति का शुभ होता है जो रामचंद्र जी के इस कवच को पढ़ता है। जो मनुष्य वज्र पंजर नामक इस राम कवच, राम रक्षा स्तोत्र का स्मरण करता है, याद करता है, बोलता है, पढ़ता है, उसकी आज्ञा का कहीं भी उल्लंघन नहीं होता तथा उसे सदैव विजय और मंगल की ही प्राप्ति होती है।
पंद्रवा छंद, आदिष्ट वान्य यथा। आदिष्ट का मतलब होता है आदेश प्राप्त हुआ, आज्ञा प्राप्त हुई। आदिष्ट का मतलब जिस तरह से बुध कौशिक ऋषि जो हैं उनको आदेश प्राप्त हुआ, जैसा, जिस तरह से, जैसा, यथा मतलब जैसा, आदिष्ट वान्य प्राप्त हुआ आदेश। सपने, सपने में, सपना देखते हैं सभी लोग, ड्रीम्स, तो वो ये कह रहे हैं कि सपने में मुझे आदेश प्राप्त हुआ। किसका? हर का। हर कौन? शंकर भगवान। हरि का मतलब होता है विष्णु भगवान और हर का मतलब होता है शंकर भगवान। हर हर शंभो बोलते ही हैं। राम रक्षा मीमाम मतलब राम रक्षा स्तोत्र को लिखने के लिए उनको स्वप्न में भगवान शिव ने आदेशित किया। किसको? बुध कौशिक ऋषि को। यह है इसके रचयिता, इसके लिखने वाले। तथा उस तरह से लिखित वान प्रातः, प्रातः का मतलब होता है सुबह, सुबह उठ करके उन्होंने लिखितवान लिखा, उसको कलमबद्ध किया। यथा मतलब उसी तरह से, जिस प्रकार से उन्होंने सपने में आज्ञा दी थी उसी तरीके से उन्होंने लिखा। प्रबुद्धो, प्रबुद्धो का मतलब होता है प्रबुद्ध, बुद्ध का मतलब होता है बुद्धिवान, प्रबुद्ध का मतलब होता है जो कि और अच्छे से, बहुत अच्छे से जो बुद्धि वाला होता है उस तरह से। दूसरा, प्रबुद्धों का अर्थ यह भी होता है कई बार जाग करके, यहां पर जो है सुबह जाग करके। प्रबुद्ध जन हम कहते हैं ना, समाज के बड़े प्रबुद्ध हैं, पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, अच्छी बातें करते हैं, चतुर, चतुराई की बातें करते हैं, उनको प्रबुद्ध जन बोलते हैं। पर यहाँ पर प्रबुद्धों का मतलब होता है जाग कर। तो बुध कौशिक ऋषि ने सुबह जाग करके उसको लिखा। स्वप्न में बुध कौशिक ऋषि को भगवान शिव का आदेश होने पर बुध कौशिक ऋषि ने प्रातः जागने पर इस स्तोत्र को लिखा है। हर पिक्चर में उससे संबंधित कुछ ना कुछ दिखाया जा रहा है, डिपिक्ट किया जा रहा है, समझने में आसानी होगी।